दोस्तों UP TET 2021 के फॉर्म इस बार आने की बहुत ही कम संभावना लग रही है। बहुत ही बड़ी न्यूज़ लेकर के आ गया हूँ, बड़ी खबर मैं लेकर के आ गया हूँ। आज ही की डेट की ये खबर आई हुई है। यूपी टेट की यहाँ पर वेबसाइट खुली हुई दिख रही है। यूपी टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट में 11 मई को आने वाला था नोटिफिकेशन, 18 मई से स्टार्ट होने वाले थे फॉर्म। मैंने पहले खुद वीडियो बना करके बताया था कि 11 मई से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और अट्ठारह, ग्यारह मई को नोटिफिकेशन आ जाएगा और 18 मई से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और जुलाई से इसका फॉर्म क्लोज हो जाएगा। सारी जानकारी दी थी, लेकिन अभी यहां पर बड़ी खबर आ रही है। देखिए यूपी टीईटी 2020 का विज्ञापन निकाले, परीक्षा अभी दूर है, तो साफ साफ यहां बताया गया है कि अभी कोरोना को लेकर के बहुत ही दिक्कत आने वाली है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा, देखिए आपके सामने मैं पूरी न्यूज बता दे रहा हूं। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी 2020 को लेकर के असमंजस बना हुआ है। जिस तरीके से कोरोना संक्रमण पांव पसार रहा है और लॉकडाउन लगातार बढ़ रहा है, ऐसे में 11 मई को विज्ञापन ऑनलाइन आवेदन आने के आसार नहीं है। देखिए यहां पर साफ साफ बता दिया गया है कि 11 मई को विज्ञापन ऑनलाइन नहीं आएंगे और 18 मई से ऑनलाइन आवेदन होने के आसार नहीं है। हालांकि परीक्षा संस्था ने इसकी स्पष्ट स्थिति नहीं की है, लेकिन 90% ये कंफर्म हो गया है कि 11 तारीख को नहीं आएंगे, इसके जो नोटिफिकेशन नहीं होगा, ना ही 18 तारीख से इसके फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। परीक्षा नियामक कार्यालय और एनआईसी के अफसरों ने कर्मचारी जो भी हैं वहां पर ये कोविड संक्रमित सब हो गए हैं, तो इसकी प्रक्रिया बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर स्थगित की जा रही है। अभी मैं बताऊंगा कि ये कब होगी प्रक्रिया। अभी क्या है, बेसिक शिक्षा विभाग ने 15 मार्च को यूपी टीईटी 2020 के आयोजन की समय सारणी तय कर दी थी। पूरा कैलेंडर मैंने वीडियो बना करके आपको बताया था, पूरा कैलेंडर बताया था कि कब फॉर्म स्टार्ट होगा, कब कॉपियां जांची जाएंगी और कब आपका यहां पर आपको आवेदन करने का मौका मिलेगा और कब आपको सिलेक्शन मिल पाएगा। लेकिन अभी ये चीज़ पूरी डिले होती दिख रही है। 11 मई को विज्ञापन प्रकाशित होने वाला था, अब वो प्रकाशित नहीं होगा, इसकी बहुत हद तक संभावना हो रही है। आदेश जारी होने तक अभी इसमें कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, लेकिन 90% ये कंफर्म है कि ये नहीं होगा, क्योंकि सभी लोग यहाँ पर कोविड संक्रमित हो गए हैं। अब यहाँ पर देखिए विज्ञापन 25 जुलाई को परीक्षा होनी थी, 25 जुलाई को परीक्षा होनी थी, लेकिन विज्ञापन 18 मई तक जारी नहीं होगा, तो 25 जुलाई को इसकी परीक्षा भी नहीं होगी। तो यहाँ पर परीक्षा 25 जुलाई को ना हो करके अब वो अगस्त या सितंबर में परीक्षाएं जाएंगी। सारी चीज़ें देखते हुए अभी हम लोग यही कह सकते हैं कि फिलहाल अभी 11 मई को इसका विज्ञापन नहीं आएगा और 18 मई को इसके फॉर्म ऑनलाइन नहीं आएंगे। जो भी लोग इस वैकेंसी को भरना चाहते थे, यूपी टीईटी की वैकेंसी को देना चाहते थे, उनके लिए ये बड़ी खबर है। और साथ ही ये एक बैड न्यूज़ भी है, या कहा जाए एक तरीके से गुड न्यूज़ भी है, क्योंकि कोविड संक्रमित आप अगर लोग होंगे और आप एग्जाम देने जाएंगे तो आपको भी कोरोना की चपेट में आना पड़ सकता है। तो यहाँ पर आपको बड़ी खबर ये मिल गई है कि अभी इसके फॉर्म फिलहाल ऑनलाइन नहीं आएंगे, फॉर्म 18 मई से ऑनलाइन नहीं होंगे।
कब आएंगे ये फॉर्म, मैं वीडियो बना करके आपको बताऊंगा। जैसे ही इसकी न्यूज़ आएगी, मैं रिसर्च करता रहता हूं, जैसे ही आएगी और भी लोगों से पता किया है, जैसे ही आएगी मैं तुरंत वीडियो बना करके आपको बताऊंगा। इस फॉर्म को अगर भरना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए कि जैसे ही ये फॉर्म ऑनलाइन आए आपको मिल सके। आज ही की न्यूज़ है ये, आज ही की डेट का है, आप जा करके इसको खुद से भी आज के NEWS PAPER में पढ़ सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा है वीडियो पे कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ इस जानकारी को शेयर कर दीजिए।